हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Word में किसी इमेज की रिफ्लेक्शन कैसे बनाते हैं। जैसे कि आपको यहाँ सामने इमेज दिख रही है, अगर इसकी रिफ्लेक्शन बनानी हो तो कैसे बनाएंगे। Microsoft Word पर बेसिक से लेकर एडवांस तक के videos देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया है, वहां से जाकर के आप वो videos देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले हमें इस इमेज को सेलेक्ट करना होगा। तो उसके लिए हमें क्या करना है, इमेज पे कहीं पर भी बीच में क्लिक कर दीजिए। तो ये देखिए चारों तरफ ये सर्कल बन करके आ गया, इसका मतलब ये इमेज सेलेक्ट हो गई। सेलेक्ट करने के बाद आपको एक नया टैब दिखाई पड़ेगा पिक्चर फॉर्मेट का, ये दिख रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। ये टैब आपको तभी दिखाई पड़ेगा जब आप पिक्चर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। हमको जाना है पिक्चर इफेक्ट पे, ये दिख रही है पिक्चर इफेक्ट्स, इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए और यहाँ पे देखिए ये है रिफ्लेक्शन वाला ऑप्शन, ठीक है। तो जैसे हमने कर्सर यहाँ पर रखा तो आप देखेंगे राइट साइड में बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। अब अपने हिसाब से आप अपनी रिफ्लेक्शन डिसाइड कर सकते हैं। तो मान लीजिए कि ये वाला हमने सेलेक्ट कर लिया, तो इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि इमेज के चारों ओर, सॉरी इमेज का जो रिफ्लेक्शन है वो नीचे बन करके आ गया, ठीक है।